नमश्कार आप सभी का स्वागत है विंद भारत में मैं हूँ आपके साथ साक्षी गुपता ये बढ़ते हैं कुछ खास खबरों के साथ अध्ययन रत चात्रा रही है उप्रोक्त शिक्षक के खिलाफ अशलील हरकते करने का मामला प्रकाश में आया था जिसकी प्राथमी की रिपोर्ट एफ आया दर्स कराया गया था उप्रोक्त अपराधी शिक्षक साथ, आठ माह फरारी काटने के बाद एंटिसिपेटरी बेल कराकर संस्था में उपस्त। अन्यत्र एड्मिशन कराने को मजबूर है अथवा बच्चेयों की पढ़ाई ही बंद कराने को मजबूर है जब विद्याले में ही शिक्षक की हैवानियत होगी तो भला बाहर लड़किया कैसे। सुरक्षित रहेगी शिक्षक में तो माता-पिता की छवी होती है, इसलिए अभीभावक बेखौफ रहते हैं कि हमारी बेटियां सुरक्षित हाथों में है, परंतु छेत्र में शिक्षक की पूर्व की हरक्तों को देखकर अभीभावक और छात्राओं में अभी भी डर का माह जल देखा जा रहा है, जिस्से इस विद्याले में छातराइं प्रवेश लेने से डर रही है और विद्याले की छवी समाज में धूंिल पड़ रही है, ऐसे कारियरत शिक्षक महेश प्रसाद प्रजापती को विद्यालय से हटाए जाने की महती आवशकता है ताकि यह प्रतिष्ठित विद्यालय अपनी गरिमा को बनाए रखने में कायम रह सके ऐसे शिक्षक की जाच आवशक है जिसका खुलासा तो जाचों परांथी संभव है इतनी बड़ी घटना घटित होने के बाद भी जिले के जिनमेदार अधिकारियों का ध्यान आखिरकार इस और क्यों नहीं गया किसके संरक्षन में ऐसे शिक्षक गुरू और शिष्य को कलंकित कर ना रहे हैं यह तो देखने लाओं बात होगी कि ऐसे शिक्षक को संस्था से कहीं अन्यत्र हटाया जाएगा या नहीं यग्यतो भविश्य के गर्भ में है छात्राएं कब तक भय मुक्त हो पाएगी एक अकेला शिक्षक सब पर भारी शिक्षा विभाग पदस्थ है यार बिटिया के साथ असलिलता की हरकत करने वाले करमचारी को क्या उसी स्कूल में रखना चाहिए उसने वह अभी तक उसी विद्याले में है जो मेरा बिरोधी बन गया है मुझो और यह स्टी एक्ट लगानी की धमकी देता है और मेरा वो रिकार्ड चोरी करके छीपा के अलक से रख लिया मेरी मेरे पास रिकार्ड नहीं है यह मय्ता रहूँ जब तक यह माडल स्कूल में रहेगा इस माडल स्कूल शिकुर नहीं होगा इसको पहले अटाओ, इसको जेल भी, इसको मुझे मंजूर है, आप से क्या बताओं पत्र कार्म होता है, पहले ऐसे निकम में सिक्षक को जो छात्रा के स्वातसली हरकत करने के लिए